सच्ची घटना में एक करोड़पति बाप की बेटी करती है एक विधवा महिला के बेटे से प्यार और उस प्यार के बदले देनी पड़ती है उस लड़की को अपनी माँ की बलि। अगर घटना को आपको पूरा जानना है तो आपको मेरे साथ वीडियो में अंत तक बने रहना होगा। राम राम, नमस्कार। मैं महक चौधरी लेकर आई हूँ आपके सामने उत्तर प्रदेश के आगरा की सच्ची घटना। यहाँ पर एक जगह है सिकंदरा, जहाँ की ये सच्ची घटना है। यहाँ पर एक गांव, जिस गांव में एक परिवार रहता था, जिस परिवार का जूतों का काम था, जिसके पिता का नाम उदित बजाज और जिसकी माँ का नाम अंजलि बजाज। लड़की जो कि इलेवेंथ क्लास में पढ़ती थी, जो कि इकलौती बेटी थी अपने माँ बाप का, और वो माँ बाप उसको इस कदर होशियार बनाना चाहते थे कि वो उनके बिजनेस को संभाले और वो भी एक बहुत बड़ी बिजनेस वुमेन बने। लेकिन वो लड़की जो है वो जब 11 साल की होती, 11वीं क्लास में जब पढ़ती है तो उसको एक लड़के से प्यार हो जाता है, जिस लड़के का नाम होता है प्रखर नाम के एक लड़के से प्यार होता है, जिसके पिता और दादाजी का पहले ही देहांत हो चुका था, क्योंकि गांव में जब वो रहते थे तो गांव में किसी जमीनी रंजिश के चलते जो एंडी पार्टी थी, यानी कि उनके अपोजिट वाले थे, उन्होंने उसके पिता और उसके दादाजी को मार दिया था। इस वजह से वो महिला अपने बेटे को और अपने दूसरे दो बच्चों को लेकर शहर में आ गई थी, सिकंदरा में, और यहाँ आकर अपने बच्चों को अच्छी परवरिश दे रही थी। बताया जाता है कि उस लड़के को दो लाख की महंगी गाड़ी दिलाई गई थी, यानी बाइक, और एक लाख का फोन दिलाया गया था। और वो लड़का बिल्कुल रईसी की तरह जीता था। वो महिला अपने बेटे को अच्छा पढ़ाने लिखाने की भरपूर कोशिश कर रही थी, लेकिन सिलसिला यही नहीं थमता है। जब इन दोनों में प्यार होता है तो ये दोनों एक दूसरे के साथ मिलना जुलना शुरू करते हैं। लेकिन ये बात जब अंजलि बजाज को पता चलती है, यानी लड़की की माँ को, तो वो उसका विरोध करती है और उस लड़की को समझाती है कि बेटा अभी तुम्हारी इतनी उम्र नहीं है, अगर तुमने कोई गड़बड़ की तो पुलिस पकड़ ले जाएगी तुम्हें, और करीबन जितना समय तुम्हें बालिग होने का है उतना समय तुम्हें जेल में रखा जाएगा, और साथ ही साथ पोस्को एक्ट के तहत उस लड़के को भी जेल में डाल दिया जाएगा। इस बात से जब माँ डराती है तो बेटी कुछ हद तक डर जाती है, लेकिन जब वो उस लड़के से मिलती है तो वो दिन दोनों मिलकर ऐसा भयंकर प्लान बनाते हैं कि जिसको सुनकर भी आपकी रूह कांप जाएगी। इसमें वो जो लड़की है वो अभी भी अपने बॉयफ्रेंड से मिलने के लिए जाती है और वो अचानक गायब हो जाती है। जब उस लड़की को कहीं भी नहीं पाया जाता है तो उसकी माँ बहुत परेशान हो जाती है। तभी उसकी माँ के फोन पर उसकी बेटी का फोन आता है और कहती है कि अपनी बेटी को अगर आखिरी बार देखना चाहते हो तो फला फला जगह आ जाओ, यानी कि खुद की डिसाइड जगह पर उस लड़की को बुलाया जाता है। यहाँ पर वो महिला पहुंचती है उस लड़की से मिलने के लिए, यानी अपनी बेटी के से मिलने के लिए।
लेकिन वहाँ पर बेटी नहीं मिलती है। वहाँ पर वो लड़का प्रखर और उसका एक दोस्त शीलू, ये दोनों मिलते हैं और दोनों मिलकर उस महिला की वहाँ पर हत्या कर देते हैं। उसके उसके शरीर पर चाकुओं से इतने वार करते हैं कि वहीं पर उसकी, उसी समय पर उसकी डेथ हो जाती है। उसके बाद वो लोग फरार हो जाते हैं, बेटी वहाँ पर नहीं आती है और जब बजाज यानी कि उदित बजाज जब घर देखता है कि उसकी पत्नी नहीं है, पहले तो बेटी गायब हुई, अब उसकी पत्नी भी गायब हो गई, तो वो पुलिस स्टेशन जाता है और अपनी बेटी की बेटी की और पत्नी की मिसिंग कंप्लेंट दर्ज कराती है। तभी वहाँ पर उसकी पत्नी की डेथ होने की सभी यानी पता चल जाता है और जैसे ही उदित बजाज अपनी पत्नी को देखता है तो वो दहाड़े मार मार कर रोने लगता है और बताता है कि मेरी बेटी ने एक लड़के से प्यार किया, शायद उसका रीजन ये है। लेकिन पुलिस अपने एंगल से जाँच करती है। वहाँ पर अंदाजा ये भी लगाया जाता है कि क्या इस माँ के किसी के साथ रिलेशन थे, किसी से बात करती थी, लेकिन सारी जाँच में कोई भी ऐसा क्लू नहीं मिलता है कि उसकी माँ को कहीं भी यानी कि दोषी पाया जाए। जब लड़की की कॉल डिटेल निकाली जाती है तो पता लगता है करीबन दो से ढाई घंटे के अंतराल पर ही माँ और बेटी में करीबन सैंतालीस बार कॉल पर बात हुई। जैसे ही वो इस बात को सुनते हैं तो इस बात को सुनते ही पुलिस अब लड़की को पूछताछ के लिए बुलाती है। साथ ही साथ उस लड़के को भी पूछताछ के लिए बुलाती है। थोड़ी ही देर वो प्रखरा जो लड़का है वो थोड़ी ही देर टिक पाता है, लेकिन पुलिस के दसवें सवाल पर ही वो अपनी सारी कहानी बयां कर देता है। वो बताता है कि हम दोनों प्यार करते थे और दोनों इस हद तक प्यार करते थे कि हमें एक साथ रहना था, लेकिन जो इसकी मम्मी थी वो बीच में टांग अड़ाती थी, हमेशा इसको रोकती थी, टोकती थी और ये बात मुझे पसंद नहीं थी। और यही बात इस लड़की ने भी बोल दिया था कि मेरी मम्मी को रास्ते से हटा दो। इसके लिए मैंने अपने दोस्त को बुलाया और हम दोनों ने मिलकर इसकी जान ले ली। ये घटना जब पुलिस को पता चलती है और चारों तरफ इलाके में फैलती है तो सभी हैरान होते हैं कि क्या कोई सगी बेटी ऐसा अपनी माँ के साथ कर सकती है। यहाँ वो पिता जिसका रो रो कर बुरा हाल है, जिसकी ना बेटी रही साथ में और ना उसकी पत्नी रही, आज वो अकेला है क्योंकि ये जो लड़की थी ये इकलौती थी। पुलिस ने उन दोनों को पकड़कर जेल में डाल दिया है। उसका दोस्त है जो सीलू, वो फरार है, उसको भी पकड़ा जा रहा है। लेकिन ये एक ऐसी सच्ची घटना हमारे सामने आई जिसने, जो लोग कहते हैं ना कि बेटी पराया धन होती है, इसने साबित कर दिया है कि रियली में बेटी पराया धन होती है, इसके अंदर कोई भी रहम की बात नहीं होती है। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो शेयर कीजिएगा। और ये जो मैंने बात कही है ये सभी लड़कियों के लिए नहीं होती। जो लड़कियाँ अपने माता-पिता का नाम रोशन करने के लिए मेहनत करती हैं उनके लिए मेरा बहुत जोरदार एक सल्यूट है। लेकिन जो ऐसी लड़कियाँ जो अपने माता-पिता की जान तक ले लेती हैं, इन लड़कियों के लिए मेरा बहुत ही कड़ा विरोध है। बहुत जल्द फिर आती हूँ ऐसी एक सच्ची घटना के साथ। मेरी एक छोटी सी आवाज़ है क्राइम के खिलाफ, अगर आपको अच्छी लगती है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोज़ को शेयर करें और हमारा साथ दें, जिससे कि हम ऐसी ही सच्ची घटनाएं आपके सामने ला सकें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।